आपने किसी प्रकार का किसी बैंक एनबीएफसी के माध्यम से कोई लोन लिया है और आप उसको पे करने की स्थिति में नहीं है, रुपया पैसा आपके पास में नहीं है, तो आपको बता दूं, आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे बातें बताऊंगा जो कि जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ऐसे कौन से डिफॉल्टर्स हैं जिनसे बैंक पूरे तरीके से लीगल रूप से रिकवरी नहीं करेगा और ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिन पर बैंक पूरे तरीके से एक्शन लेगा और एक भी रुपया अपना नहीं छोड़ेगा, बैंक एक एक रुपया वापस लेगा। आप लोगों से मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट बस ये है, आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आपने वीडियो स्किप कर दी तो जो भी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में दी जा रही है आप 110% मिस कर देंगे। अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की यूजफुल इंफॉर्मेशन लेकर के आते रहें, कृपया करके आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। आप में से काफी ऐसे व्यक्ति होंगे जो परेशान हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत में हैं, उनको सही जानकारी चाहिए। तो देखिए, आपके लिए हम लोगों ने एक पेड सर्विस का शुरुआत किया है अभी हाल ही में। आप उस पेड सर्विस का लाभ उठा सकते हैं। पेड सर्विस को लेने के लिए क्या करना होगा, आपको अपना नाम, आपका मोबाइल नंबर प्लस आपका जो प्रॉब्लम है वो सेंड करना होगा और बताना होगा आपको टेलीफोनिकली अपॉइंटमेंट चाहिए। उसके बाद में हम अपनी प्लेटफॉर्म फ़ी जो है आपको बता देंगे। जैसे ही आप हमारी प्लेटफॉर्म फ़ी पे करते हैं उसके बाद में आपको प्रॉपर तरीके से टेलीफोनिकली अपॉइंटमेंट मिल जाएगी और अच्छे तरीके से पॉइंट टू पॉइंट गाइड कर दिया जाएगा। अब सारी चीज़ें ये आपको सेंड कहाँ पर करनी है, इस व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करनी है, ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो चलिए अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो। काफ़ी ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने किसी न किसी बैंक एनबीएफसी या लोन ऐप के माध्यम से किसी प्रकार का कोई लोन लिया है और वो बहुत ज़्यादा परेशान है, रुपया पैसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, बैंक और एनबीएफसी के द्वारा दो टाइप के लोन दिए जाते हैं, एक तो सिक्योर लोन और एक अनसिक्योर लोन। सिक्योर लोन ऐसे लोन होते हैं जिसमें बैंक प्रॉपर तरीके से आपको लोन देता है। आप जैसे कोई चीज़ परचेज कर रहे हैं, जैसे कि आप एक होम परचेज कर रहे हैं, घर, जैसे कि आप कोई गोल्ड परचेज कर रहे हैं, तो ये होता है सिक्योर लोन। इसमें क्या करता है बैंक पूरे तरीके से खुद मालिक होता है और अगर आप जब तक उसको पैसे को नहीं चुकाते हैं तो बैंक का पूरा अधिकार होता है, एनबीएफसी का पूरा अधिकार होता है और अगर आप पैसा चुकाने में पूरी तरह से असमर्थ हो जाते हैं तो बैंक उसको बेच करके अपना जो पैसा है वो निकाल लेता है। तो ये होता है सिक्योर लोन। इसमें बैंक एक भी रुपया व्यक्ति पर नहीं छोड़ता है, एक एक रुपया रिकवर कर लेता है। अब अनसिक्योर लोन कैसे होते हैं? अनसिक्योर लोन ऐसे होते हैं जिसमें बैंक पूरी तरीके से आपके cibil के आधार पर, आपकी बैंक अकाउंट स्टेटमेंट के आधार पर, आपकी सैलरी स्लिप के आधार पर आपको लोन प्रोवाइड कराता है। कोई भी फिजिकली आपसे गारंटी नहीं लेता चीज़ की कि भाई उस चीज़ की गारंटी दो या ये वो दो, आपको इजीली लोन दे देता है। तो ये होता है अनसिक्योर लोन। अब देखो, इसमें भी बैंक आपसे एक भी रुपया पूरी तरीके से, कोई व्यक्ति अगर कह रहा है कि रिकवर नहीं कर पाएगा अनसिक्योर लोन में, तो वो आपको मैनिपुलेट कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ मिसगाइड कर रहा है, वो आपको गलत इंफॉर्मेशन दे रहा है। अनसिक्योर लोन में भी कुछ आ, ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने बैंक एनबीएफसी से लोन तो लिया है, लेकिन लोन लेते समय उन्होंने चेक दिया है या फिर ईसीएस की सर्विस ली है, तो उस केसेस में बैंक एक भी रुपया अपना नहीं छोड़ेगा, एक एक रुपया आपसे वापस ले लेगा जो आपने बैंक एनबीएफसी से लिया है। वो कैसे? देखो, बैंक आपको, एनबीएफसी आपको लीगल पचड़े में फंसा लेगी, आपके ऊपर 125 का केस कर देगी, आपके ऊपर अगर आपने फिजिकली चेक दिया है तो आपको 138 के केस में फंसा देगी और इतना गंदा फंसाएगी बैंक एनबीएफसी, आप सोच भी नहीं पाएंगे। तो इन केसेस में बैंक अपना एक भी रुपया नहीं छोड़ेगा, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। अब ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिन पर बैंक एनबीएफसी अपना रुपया पैसा छोड़ सकता है अनसिक्योर लोन में? तो देखिए, आपको मैं बताना चाहूंगा, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि बैंक अपना पैसा छोड़ दे, लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति भी देखे गए हैं जिनसे बैंक ने एक भी रुपया अपना वापस नहीं किया है और बैंक पूरे तरीके से रिकवर करने में असमर्थ हो चुका है। वो व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने बैंक एनबीएफसी से लोन तो लिया है, लेकिन किसी प्रकार की कोई भी सिक्योरिटी वगैरह नहीं दी है, जैसे कि चेक की सिक्योरिटी, जैसे कि ईसीएस की सिक्योरिटी पैसा लेने के लिए। तो उन व्यक्तियों को कोई दिक्कत परेशानी अब तक ना तो हुई है और मुझे उम्मीद भी नहीं है कि उनको दिक्कत परेशानी होगी। तो देखो, जब तक आपके केस को अच्छी तरीके से स्टडी ना कर लिया जाए, देख ना लिया जाए किस टाइप का आपका केस है, जब तक बताना बहुत मुश्किल है कि आपके ऊपर बैंक लीगल एक्शन लेगा या नहीं लेगा और आपसे रिकवरी करेगा या नहीं करेगा। वैसे तो रिकवरी हर एक व्यक्ति से बैंक करता है अगर पैसा दिया है, लेकिन कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें कि बैंक पूरी तरीके से विफल हो जाता है, एनबीएफसी विफल हो जाते हैं, वो रिकवरी नहीं कर पाते हैं। वो केसेस सिर्फ यही हैं जिन्होंने किसी प्रकार की बैंक को कोई चेक नहीं दिया है, ईसीएस नहीं लगाया है और ऐसे ही बैंक ने, एनबीएफसी ने लोन दे दिया है। एग्जाम्पल के लिए क्रेडिट कार्ड के बेसिस पर जो लोन दिया जाता है, तो उस केसेस में भी बैंक पूरी तरीके से लीगली रूप से कुछ नहीं कर पाता है, जो मेरे देखने में आया है। लेकिन देखो आ, अगर आपने लोन लिया है और आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, अभी प्रॉब्लम में है, तो कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, सिर्फ आपका cibil हैम्पर होगा और उसको आप बेहतर कर सकते हैं। लेकिन आप अपनी फाइनेंशियल डेथ ना करो, आप कोशिश करो पैसा टाइमली पे करने का। आप इन चक्करों में मत रहिएगा कि यूट्यूब पर उस व्यक्ति ने बता दिया कि बैंक एनबीएफसी रिकवरी नहीं करेगा। ये थोड़ा सा ना आपको मिसगाइड करने वाली बात होगी, मैनिपुलेट करने वाली बात होगी। हाँ, ऐसे एप्लीकेशंस को आप जरूर इग्नोर कर सकते हैं जिन्होंने आपको सात दिन के लिए या फिर पंद्रह दिन के लिए हजार दो हजार रुपए का लोन दिया है और वो आरबीआई ऑथराइज एनबीएफसी के साथ में रजिस्टर्ड नहीं है, तो उनका अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं होगी। तो आप इस बात को समझिएगा आपका केस किस टाइप का है, इसीलिए आप हमसे प्रॉपर एडवाइस जरूर लीजिएगा, आपको बेटर तरीके से हम लोग गाइड कर देंगे, क्योंकि देखो केस को देख करके ही बताया जा सकता है कि आखिर इसमें क्या होगा। अब आप मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं फिर मिलता हूं किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।